Tutorial number 110। इस ट्यूटोरियल पे हम RGB scrolling text display तैयार करेंगे, जिसका इस्तेमाल हम अपने घरों पे, ऑफिस पे या अपने शॉप में कर सकते हैं, जिसमें कोई भी टेक्स्ट कमांड इनपुट करने के लिए हम स्मार्टफोन का इस्तेमाल करेंगे, जो कि bluetooth के माध्यम से डेटा का ट्रांसमिशन होगा, जिसमें हम कोई भी टेक्स्ट मैसेज डिस्प्ले के सिस्टम में भेज सकते हैं। और यहाँ पर हम eeprom का भी इस्तेमाल करेंगे, जिसमें पावर ऑफ के कंडीशंस में भेजा गया लास्ट डेटा सेव रहेगा। इस डिस्प्ले को बनाने के लिए हम इस्तेमाल करने वाले हैं W S two eight one two B L E D strip, जो कि 5 मीटर का होगा। arduino यूनो से हम इसे कंट्रोल करेंगे। इसकी जगह आप किसी भी प्रकार के arduino बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। H C zero five Bluetooth module और पावर सप्लाई के लिए 5 वोल्ट 2 एम्पियर का एस एम पी एस या एडाप्टर हम इस्तेमाल करेंगे। ये सभी कंपोनेंट आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे। एलईडी स्ट्रिप को ओपन करके हम कुछ इस प्रकार से अरेंज करेंगे। यहाँ पर हम 32 एलईडी के बाद स्ट्रिप को कट कर लगाएंगे। इसके वायर कनेक्शन में रेड वायर 5 वोल्ट होगा, ग्रीन वायर डेटा वायर और वाइट ग्राउंड। अलग-अलग कंपनी के एलईडी स्ट्रिप के अकॉर्डिंग वायर का कलर कॉम्बिनेशन अलग हो सकता है। इसके बाद एलईडी का सेकंड कट हम 64 एलईडी के बाद करेंगे, जिसमें इसका सीक्वेंस कुछ इस प्रकार से होगा। इसके बाद सॉफ्ट वायर के माध्यम से हम 5 वोल्ट को 5 वोल्ट से कनेक्ट करेंगे, डेटा को डेटा से और ग्राउंड पिन को ग्राउंड के साथ सोल्ड कर देंगे। उसके बाद फिर से 32 एलईडी के बाद कट होगा और यहाँ पर इसका सीक्वेंस कुछ इस प्रकार से होगा, उसे भी हम कनेक्ट कर देते हैं। इसी प्रकार इस सीक्वेंस को हम 8 लाइन में रिपीट करते चले जाएंगे और लास्ट एलईडी 256 का होगा। इस प्रकार से यह वायर का सीक्वेंस और कनेक्शन होगा। और इस प्रकार से 32 क्रॉस 8 RGB display तैयार हो जाएगा, और जिसका कनेक्शन arduino बोर्ड के साथ और S C zero five Bluetooth module के साथ करेंगे। सबसे पहले आर एक्स पिन का कनेक्शन पिन 5 के साथ, टी एक्स पिन का कनेक्शन पिन 6 के साथ, ग्राउंड को ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देंगे।
एलईडी स्ट्रिप के डेटा वायर का कनेक्शन पिन थ्री के साथ होगा। पावर सप्लाई के लिए यहाँ पर हम 5 वोल्ट 2 एम्पियर एडाप्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके ग्राउंड पिन का कनेक्शन arduino के ग्राउंड और एलईडी स्ट्रिप के ग्राउंड के साथ कर देंगे। उसके बाद पॉजिटिव का कनेक्शन वी इन पिन के साथ, और वहीं से ये एलईडी स्ट्रिप के टर्मिनल में भी करेंगे और इसी 5 वोल्ट को bluetooth मॉड्यूल के साथ भी कनेक्ट कर देंगे। इस प्रकार इस डिस्प्ले का सर्किट डायग्राम कंप्लीट हो जाएगा, जो कि बहुत ही आसान है।
और इस तरीके से एलईडी स्ट्रिप का डिस्प्ले सेटअप बनेगा।
सेटअप कंप्लीट हो जाने के बाद अब हम इसके लिए कोडिंग करेंगे। इस कोड में लगने वाले ये सभी हेडर फाइल आपको डाउनलोड करने पड़ेंगे। ये कोड और इस प्रोजेक्ट का सर्किट डायग्राम आपको वीडियो के नीचे डिटेल बॉक्स पे मिल जाएगा।
यहाँ पर एप्लीकेशन में आने के बाद हम उसे ओपन कर लेंगे। ओपन होने के बाद हमारा ये bluetooth नेम जो कि जी लिंक है, हम उसे कनेक्ट कर लेंगे। कनेक्ट होने के बाद टर्मिनल पे जाके यहाँ पर हैशटैग के बाद, यहाँ पर हैशटैग जो कि कोड है, है कोई भी वर्ड या टेक्स्ट आप डाल रहे हैं तो उससे पहले हैशटैग लगाना ज़रूरी है, क्योंकि ये कोडिंग में हमने उस तरीके से इसे डिज़ाइन किया हुआ है। ये हमने एक टेक्स्ट टाइप करके इसे इसमें सेंड कर दिया। और इस तरीके से ये उसे तीन अलग अलग कलर्स पे प्रिंट करेगा वन बाय वन। इस प्रकार से आप कोई भी मैसेज इसमें प्रिंट करवाना चाहते हैं तो हैशटैग के बाद अब उस मैसेज को इसमें टाइप करेंगे और उसे टर्मिनल पे सेंड कर देंगे।
इस प्रकार से आप जो भी मैसेज उसमें प्रिंट करना चाहते हैं, आपको टर्मिनल पे हैशटैग के बाद वो मैसेज टाइप करना है और उसे उस उसमें सेंड कर देना है और वही मैसेज इस डिस्प्ले पे प्रिंट होगा। सपोज पावर ऑफ अगर हम कर देते हैं, पावर ऑफ के बाद जब भी पावर ऑन होता है तो वो लास्ट मैसेज जो है वो हमेशा सेव रहेगा। और इस प्रकार से आप अपना स्क्रॉलिंग डिस्प्ले बहुत आसानी से बना सकते हैं और उसे अपने एंड्रॉयड फ़ोन से कंट्रोल कर सकते हैं।
आप अपने प्रोजेक्ट आइडिया या प्रॉब्लम मेरे चैनल के किसी भी वीडियो के नीचे पूछ सकते हैं। और मेरे Instagram चैनल पे भी आप प्रोजेक्ट से रिलेटेड डिस्कस कर सकते हैं।